Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज का वीडियो सीडलिंग पे है। seeds जब हम लगाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हमारी जो सीडलिंग है सक्सेस नहीं होती है, तो क्या कारण होते हैं उसके पहले मैं आपको अपना ये छोटा सा डीआईवाई फाउंटेन दिखाऊंगी। आपको याद होगा कि बहुत पहले मैंने चैनल पे जब मैंने स्टार्ट किया था तो समर में मैंने दो तरह के डीआईवाई वीडियो शेयर किए थे फाउंटेन के। तो फिर मैंने रैनी सीज़न में उन्हें हटा दिया था, वो भी मैंने आपको बताया था। अभी मैंने फिर से बनाया है, अभी उसका काफ़ी सारा काम बाकी है, तो मैं बाद में जब पूरा कर लूँगी तब आपके साथ अच्छे से शेयर करूँगी। तो बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में। जैसा कि मैंने पहले बताया कि आज का वीडियो सीडलिंग पे है, तो फ्रेंड्स कुछ फ्रेंड्स ऐसे हैं जो कि seeds से प्लांट ग्रो करना चाहते हैं, लेकिन कई बार उनकी जो सीडलिंग है सक्सेस नहीं होती है। तो क्या कारण है सीडलिंग को सक्सेस करने के लिए किस तरह का ख्याल रखना चाहिए, किन बातों का ध्यान करना चाहिए, वो ही मैं इस वीडियो में शेयर करूँगी। क्योंकि पिछले दो वीडियो में मैं अपनी सीडलिंग के बारे में बता चुकी हूँ। तो मुझे कुछ फ्रेंड्स ने पूछा था कि हमारे जितने भी सीड हमने डाले थे तो germinate नहीं हुए या हो के ख़राब हो गए, तो क्या ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से हमारे सीड एक तो germinate नहीं होते, अगर होते भी हैं तो उसके बाद क्यों ख़राब हो जाते हैं, यही सब बातें मैं यहाँ क्लियर करूँगी। कुछ गलतियाँ मैंने भी की हुई हैं, वो भी मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँगी, ताकि उनसे भी आपको विद एग्जांपल समझ में आए कि कहाँ पे हमसे मिस्टेक्स होती है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए, आप कोई भी जो सॉइल मीडिया ले रहे हैं वो सॉफ्ट लें, पोरस लें। जैसे कि आप जानते हैं मैं इजी gardening पे बिलीव करती हूँ। किसी भी चीज़ के लिए मैं बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होती हूँ, जो मुझे ईज़िली अवेलेबल हो जाता है मैं उसी से gardening करती हूँ। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है मेरे लिए कि मैं कोकोपीट में ही seeds germinate करूँ, लगाऊँ, शो सो करूँ। मैं जो भी सॉइल मेरे पास रहती है, गार्डन की जो सॉइल रहती है जिनसे हम बाकी गमले रेडी करते हैं, उन्हीं में से मैं सॉइल लेती हूँ। बस ये है कि उस सॉइल को थोड़ा सा पोरस बनाने के लिए या तो उनमें सैंड मिक्स कर लीजिए, या फिर आप उन गमले की मिट्टी को थोड़ा छान भी लेंगे अगर, तो उससे क्या होता है जो मोटे-मोटे कंकड़ वगैरह होते हैं वो अलग हो जाते हैं और जो सॉइल मीडिया है एक सार सा एक जैसा सा रेडी हो जाता है। तो उसी में मैं सीडलिंग करती हूँ। मैं बिल्कुल आपको वीडियो में आगे दिखाऊंगी कि किस तरह की सॉइल मैंने ली थी और किस तरह से मैंने सीड सो किए थे। साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि seeds को कब हमें ट्रांसप्लांट करना होता है, जब हमारी सैपलिंग रेडी होती है तो हमें कब उन्हें ट्रांसप्लांट करना है और कब उन्हें सनलाइट में रखना है और कब कैसा फर्टिलाइज़र देना है। तो देखिए कुछ इस तरह की सॉइल हो जाती है छानने के बाद, बारीक सी एक सी। फिर आप उसे जिसमें आप सीड सो करना चाहते हैं उसमें भर लीजिए। मैं हमेशा डिस्पोज़ल जो इस तरह के वेस्ट होते हैं, मैं उन्हीं को लेती हूँ। और उनमें मैं seeds को मैंने इस तरह से मिट्टी को भर लिया था और मिट्टी को भरने के बाद इस तरह से अच्छे से उसे दबा देती हूँ ताकि जो हम सीड डालेंगे वो काफ़ी अंदर ना चले जाएँ जब हम उसमें पानी डालें। तो जब भी आप सीड लगाएँ तो इस तरह से एक मिट्टी का बेड इसे बोला जाता है, वो रेडी कर लें और उसके बाद जो भी सीड है आप डाल लीजिए और ऊपर से फिर से आप सैंड की एक बारीक लेयर, सैंड सॉरी सॉइल की, सैंड या सॉइल जो भी आप ले रहे हैं उसकी एक बारीक लेयर ऊपर से भी लगा लीजिए और फिर मिट्टी को गीला कर लीजिए। मिट्टी को या तो आप पहले गीला कर सकते हैं या बाद में आप ऊपर से शावरिंग करिए, लेकिन ध्यान रखिए कि पानी थ्रोली मतलब काफ़ी आराम से दें ताकि जो seeds हैं वो इधर उधर ना हो। मैंने जब भी सीड लगाए थे उन्हें फिर जब तक जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हुआ था मैंने शेड में रखे थे, बिल्कुल शेड में रखे थे। ख्याल बस हमें इतना रखना है कि जो मिट्टी है उसमें नमी बनी रहे, बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो जाए और बहुत ज़्यादा कीचड़ भी नहीं करना है उस पर, नहीं तो हमारे सीड में फंगस लगेगा और वो जर्मिनेशन से पहले ही ख़राब हो जाएंगे। seeds जो होते हैं हर तरह के seeds का अलग-अलग टाइम होता है जर्मिनेशन का, तो वो उस पर डिपेंड करता है। और मैंने जो seeds लगाए थे उनमें काफ़ी कुछ में दो ही दिन में मुझे sprouting नज़र आ गई थी। और देखिए यहाँ पे जो मैंने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे देखिए ये दो पॉट आप देख पा रहे हैं, ये देखिए काफ़ी बारीक मैंने डाल दिए, ये क्योंकि बारीक पॉपी के seeds थे, मैंने जस्ट स्प्रिंकल कर दिए तो वो काफ़ी सारे seeds पास-पास में आ गए, जिसकी वजह से उनकी ग्रोथ बहुत स्लो हो रही है, जबकि वो सबसे पहले sprouting कर चुके थे। और कुछ सीड मैं जो आपको दिखा रही हूँ उनमें से कुछ आप देखिए कि थोड़ा दूर-दूर पे डाले हुए थे, तो जो दूर-दूर डाले हुए थे उनमें अच्छे से मतलब ग्रोथ हो रही है। तो जब भी आप सीड डालें तो ये ख्याल रखें कि उन्हें दूर-दूर डालें। जो बारीक सीड होते हैं उनमें हमें पहले से थोड़ा सा सैंड वगैरह मिक्स कर लेना चाहिए, फिर उन्हें स्प्रिंकल करना चाहिए ताकि उनके जो बीच का गैप है वो थोड़ा दूर-दूर पे आए। यहाँ पे डहेलिया और कैलेंडुला के दोनों सीड मैंने एक साथ ही डाले थे, अलग-अलग पोर्शन पे डाले थे, मुझे पता है कि कौन से कौन से सीड है, तो वो आप अपनी कन्वीनियंस से इस तरह से seeds ग्रो कर लें। अब बात करें कि seeds को हम सनलाइट में कब लाएं, तो जैसे ही sprouting आपको नज़र आए आप उन्हें मॉर्निंग की एक दो घंटे की सनलाइट दें। मैंने भी ऐसे ही किया था, जब उनमें थोड़ी और ज़्यादा ग्रोथ हुई तब फिर मैंने उन्हें थोड़ा सा धूप में रखना स्टार्ट कर दिया है। कुछ जो सीड होते हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, मतलब जो प्लांट होते हैं उनकी ग्रोथ तेज़ी से होती है और कुछ में काफ़ी धीरे होती है।
अब जो क्वेश्चन मुझसे मेरे फ्रेंड ने पूछा था कि seeds germinate होने के बाद ख़राब क्यों हो जाते हैं तो उनका कारण मैं आपको बता दूँ कि हम, हमारी ही गलती से वो ख़राब होते हैं। अगर हम उन पे पानी और सनलाइट का ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर वो ख़राब होंगे। जब तक सीड थोड़े से बड़े नहीं हो जाते, प्लांट सैपलिंग थोड़ी सी बड़ी नहीं हो जाती, तब तक हमें उन्हें सेमी शेड में ही रखना है। थोड़ी थोड़ी सनलाइट देनी है मॉर्निंग की, एकदम हार्श तेज़ सनलाइट नहीं देनी है, भले ही winter है तो भी उनको तेज़ लाइट नहीं देनी है। और ध्यान रखना है पानी का कि पानी ड्राई नहीं होना चाहिए और ओवर भी नहीं होना चाहिए। बस ये छोटी छोटी बातों का हमें बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है जब तक कि हमारे प्लांट थोड़े स्टेबल हो जाए। ये मेरे नेस्ट्रेशियम के प्लांट सीड है जो कि सबसे लास्ट में मैंने लगाए थे और सबसे तेज़ी से ग्रोथ उन्हीं में ही हुई है। तो अलग अलग टाइमिंग होता है अपने seeds का, अपना अपना रहता है, जो कुछ फास्ट ग्रोथ करते हैं, कुछ स्लो करते हैं। ये कैलेंडुला के हैं। तो देखिए, जब थोड़े से बड़ी हो जाए सैपलिंग, दो तीन पत्तियाँ उसमें ऊपर से आ जाएं, तब आप इस तरह के छोटे पॉली बैग में उन्हें लगा दीजिए। इन्हें मुझे इनमें लगाए हुए पंद्रह से बीस दिन हो चुके हैं और अब ये फिर से ट्रांसप्लांटिंग के लिए रेडी हैं। अब मैं इन्हें बड़े फाइनल पॉट में डाल दूँगी, थोड़े बड़े आठ इंच के पॉट में डाल दूँगी, पूरे रूट बॉल सहित डालूँगी, उन्हें बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करूँगी। इसीलिए इस तरह से बार बार छोटे छोटे पॉट में लगाए जाते हैं seeds. प्लांट सैपलिंग जो है छोटे पॉट में इसीलिए लगाई जाती है ताकि उनको पूरी तरह से उनके रूट बॉल सहित ट्रांसप्लांट किया जाए, तो वो जो होते हैं थोड़े मजबूत होते हैं, प्लांट अच्छे से चल जाते हैं। winter के जितने भी प्लांट होते हैं उनकी जो रूट्स होती हैं उन्हें बार बार डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। पूरी तरह से ओपन करके जब जब भी आप कभी अगर इस नर्सरी से भी इस तरह के पाउच लाते हो तो उन्हें क्या करिए आप कि बिना ओपन किए पूरी तरह से रूट बॉल सहित ही ट्रांसप्लांट करिए, तो वो काफ़ी अच्छे से आपके प्लांट सेट हो जाएंगे, नहीं तो वो ख़राब हो ही जाएंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आप भी इन छोटी छोटी बातों का ख्याल रख के नेक्स्ट टाइम सीडलिंग अच्छे से कर पाएंगे। वीडियो किसी भी कारण से अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर, कर लीजिए ताकि आगे भी आप आने वाले वीडियो को वॉच कर पाएँ। Okay friends, bye, happy gardening.